गुद बॉर्निंग एंड लेट सेलिब्रेट दोस्तों मेरे नाम अनुराग अगरवाल है और मैं पिछले करीब 18 सब 18 सालों से ट्रेंग देरों कि कैसे अपने बिजनस को ड्रेप करना है और कैसे आपको मंजप्रा के लोगों को अड्रेस करना है इन कोर्सिस को अगर आप जा जा रहा हूं देखो इस से पहले कि मैं misson को बोलू उयुक्त को बताउं कि के बीट करना है कैसे अप्रद्वनदी से अपने कमपाईटर से आगे निकलना है उससे पहले मैं हमेशा एक बात की अटा रहा हूं साहاب कि कि üzी बीडंग से ऐसी फील में बच जाये जहां पर हर रे कोई है आपके सक्सेशपल होने का आपके सफल होने का चांसे जो है वो बहुत कम हो जाते हैं तो आपके उस फील के लें हर टॉम डिकन नहरी वहाँ पर है, हर एक कोई इंसान उसके निदर आ सकता है, अगर आ सकता है, तो क्यों जाते है आप ऐसे, ऐसी जगह पर जाइए, आप हर एक कोई नहीं है, कुछ ऐसी चीज, अच्छा अनुराग ये बताओ, कि नहीं चीज होगी क्या, भाई, वही सूट ह हो सकता, वही शर्ट शर्ट हो सकती है, वही गलास, वही वही उटेंसिल हो सकते हैं, वही गलास, वही प्लेट, वही चमच, देखे, माल लीजिए, आप बड़तर मैनेट्टर हैं, आप क्यों नहीं कुछ ऐसी चीज लेके आते हैं, जो कि आप ऐसी प्लेट लेके आते हैं, और वो हो सकते हैं आपकी cost को थोड़ा से बढ़ा देंगे, कितना बढ़ा देंगे, 30, 40, 50, 60, 70 रुपे, देगी वो एक अलग हट की चीज़ होगी, ऐसी चीज़ जो कि और किसी के पास रही है, आपको थोड़ से हसी आरी होगी, कि ये plate, चमच, और glass, edible क्या बेकार का example दिया ह जी नहीं, मैंने कोई बेकार का example नहीं दिया, मैंने तो एक वीडियो देखी है, मैंने तो शाक टेंग का एक एपिसोड देखा है, अगर आप देखते हैं शाक टेंग नहीं देखते हैं तो जाके देखें शाक टेंग को, अमेरिका में होता है, और शाक टेंग के अंदर बि पहीं उसकी पर रेस्टरा में खाना काता है ख्itaire है को चेवड़ा फूंट भी खाता है लेकि eक एज जाता है उस रेस्टरा वाले को उस होटल को एक एज मिलता है कि हमारे पास कुछ ऐसी चीज़ है जो हमारे competitor के पास नहीं है नतीज़ा आपकी चीज़ बिकती है और आपको ज़़दा प्रॉफिट मिलता है तो इस लंग से क्या आप नया सोच सकते हो अगर आप नया सोच सकते हो आपके लिए मारकेट है मैं अपनी कितनी ही वीडियो में किया चका हूं साहब कि अ निकलने के चक्कर में एक दूसका गला काट परते हो अगता है सब के सब लगिये हैं आपको वहीं पर जाना है मर्जी आपके है तो मैं आपके बास लेकिया है हूं कि किस प्रकार से आगर आप उसी profession में हैं जहापर सब किस सब हैं सब किस सब आपको रहना ही है क्योंकि आप पर जिस existing business में हूँ और मैं छोड़के जा नहीं सकता तो यहां पर कुछ ऐसा क्या करूँ जिससे कि मैं computer को अपने computer को अपने प्रजिद रख करके मैं आगे बढ़ सकूँ तो चलिए मेरे पस कुछ एक आपके लिए suggestion है चलते हैं हम लोग आपको याद है मेरे अपनी एक तरह नतीजा क्या हुआ कुछ ali प्रजे के पहली बात है यह मेरे साथ में हुआ है क्या और ऊरक की साथ में नहीं होता हरे कि साथ में हो सकता है अपके साथ में हो सकता रहा है सबसे पहले Sब पहले समझ रखिए मिपिया कि अगर employee तूट करके कोई मिग आपका competitor है जो आपका प्रत्य दंदी है आपका साथ वाला है अगर वो तोड के किले की जाता है तो इसे भूनने की जूट नहीं है अकल को डखो क्योंकि everything is fair in love or in competition प्यार का मैदान हो या लड़ाई का मैदान हो या फिर competition हो सब कुछ जायज है do unto others before others do unto you इससे पहले कि कोई इंसान आपके साथ ने करे साथ ये गला काट परते होता है cut throat completion है इसमें वो इंसान दो शर्म करता है वो कभी survive नहीं कर सकता मैंने शर्म की मैं एक timid था मैं नहीं कर सकता था किसी और ने किया वो मेरी लाश के उपर मेरे चली के उपर रखकर के पैर आगे ने कल गया अगर आप इसी प्रकार से चुप रहे तो कोई ना कोई आपका प्रत्यूजदी कोई ना कोई आपका competitor आपके employees को आपकी management को आपकी agent को तुड़के लेके जाएगा तो सबसे पहले एक संग्यान एक learning आप ले लिजे कि किसी प्रकार से मैंने सक्त नहीं करना मैंने सड़ना नहीं है अगर मेरे employee को मेरा कोई competitor लेके जाता है बलकि आपको कोशिश करनी है कि अगर मुझे आगे बढ़ना है सब कुछ जायाज है everything is fair in love war in competition मुझे उसके employee को पहले तोड़ना है इस डंक से offensive रहोगे competition में वो इनसान जो defensive रहता है उसको सर्वाइब नहीं कर पाता अगर आप offensive हो और आपकी field के इस प्रकार से इतना ज़रा competition है कि हर एक को एक दूसरे के employee को तोड़ता है तोड़ो आगे निकले साहब मैंने अभी आपको कहा कि अगर आपका competitor आपके employee को तोड़ता है तो इसमें अशान्त होने की जूत नहीं है और साथ में आपको अगर मौका मिल सके तो अपने competitor के employee को आप तोड़ सकते हैं लेकि उसके साथ में मैं आपको एक और बात कहना चाहता हूँ और वो ही है कि अपने जो competitor है आपका उसके पुरा spike करके रखो उसके पुरा नजर करके रखो तेखो कि उसकी क्या क्या जगाओ पर वह आप से आगे है क्या उससे आप कुछ learn कर सकते हो उसके कोई marketing strategy ऐसी है कोई आपका उसका कोई तरीका ऐसा है कि employees को manage करने का उसका तरीका ऐसा है या अपने अपने channel partners को कैसे करता है उससे देखो उसकी क्या क्या वो schemes लेक्या रहा है क्या क्या offers लेक्या रहा है अगर आप उसको ढंग से watch करोगे, spike करते रहोगे हमेशा spike करना पड़ेगा आपको हर वो अच्छी चीज जो आपका competitor कर रहा है उसको देखो और हर वो जगा पर जहां पर वो गलतियां कर रहा है उससे भी आपने learning लेनी है ताकि आपने वो गलती खुद नहीं करनी हाँ, यहाँ पर एक बात और कहता हूँ मैं आपको कि आपका जो competitor है अगर वो अच्छी चीज चीज कर रहा है तो यह मत सबचना कि जैसा वो कर रहा है exactly वो ही copy मुझे करनी है copy तो वैसे मैं करना नहीं चाहता कि आप, यह कहना ही नहीं चाहता कि ऐसी copy कोई आप करे imitate नहीं करना है, लेकिन अससे learning लेनी है और learning लेकि अपने तरीके से आपने उसको निकाल के लेकि आना है इसलिए नहीं कि imitation है, इसलिए भी कि जो चीज आपके competitor के लिए है जो strategy उसके लिए है जो तरीका वो लेकि आ रहा है exactly वो ही copy अगर आप अपने profession में रहते हुए करेंगे चाहे आपको उसी field के अंदर है उसी माल को आप बनाते है exactly उसकी copy अकसर देखा गया है कि वो नहीं शलती तो आपको उसकी strategy से learn करके उसको धीरी-दी implement कीजे अपने हिसाब से उसको change कीजे उसको अपने हिसाब से mold कीजे और नया कुछ लेके आईए उससे भी learn कीजे जो आपके पास अपना है अपना जो experience है जो आपके खुद की strategy ने उन सब को मिलाने के बाद उसको लेके आईए मैं आपको विशास रा सकता हूँ कुछ निया निकल के आएगा तो आपको क्या करना है हमेशा अपने computer के हर एक अच्छे हर हर एक खराब step को अपने watch करना है spy करना है मैंना आपको कहा कि आपको spy करना अपने computer पर लेकिन भही पर ये भी ख्याल लखेगा कि हो सकता है जो आपका computer है आपका प्रतिदवन्दी है वो भी कोई कम खेला खाय तो नहीं होगा क्या वो आपको watch नहीं कर रहा होगा क्या वो आपकी तब नहीं देख रहा होगा अगर आपकी position उससे नीचे है तो हाँ हो सकता है वो आपको watch न कर रहा हो लेकिन अगर आपकी position उसके साथ में है या एक step उपर एक step नीचे हो तो आपको जरूर watch कर रहा होगा यहां से आपने एक तो सबसे पहले learning लेनी है कि आपको हमेशा अपने से नीचे वाले को नहीं देखना आपने से उपर वाले को देखना है उपर से उपर जो भी आपकी top position पहें उससे आप learn कीजे number two से number three से आप learn कर सकते हैं वो उनकी strategies क्या है लेकिन वहीं पर ख्या लखे जिस प्रकार से मैंने कहा कि आपको उनकी strategies को watch करना है spike करना है हो सकता है वो आपको watch कर रहा हूँ अगर वो आपको watch कर रहा है वो आपको spike कर रहा है तो आपको untrictable रहना है आपको इस भंकी अपनी strategies को रखना है इस धंक से अपने तरीकों को रखना है अपनी sales को अपने sub employees को इस धंक से आपने intact करके रखना है कि उसका पता ही ना लगवाए कि आपकी strategy है क्या आपकी move है क्या आप cricket का game उठा के देख लिए अगर baller को पता लग जाए कि batsman की जो set patterns क्या है वो on side मिजाग खेलता है वो off side मिजाग खेलता है अगर उसको पता चल जाए कि उसके set patterns क्या है तो उसका और कना बहुत असाल हो जाता है cricket क्या, football क्या, hockey क्या, हर game के अंदर अगर opponent को पता हो कि इस team की strength क्या है उसकी weakness क्या है तो उसे वो फायदा उठा सकता है इसी दंग से आपका competitor आपको लेकर के वो फायदा उठा सकता है तो आपने इस धंग से अपनी moves को रखना है कि ताकि वो बिलकुल unpredictable हो उसको judge ना किया जा सके और आपके घलतियों से और आपके अच्छाईयों से आपकी success वो ना लर्न कर पाए हम लोग बात कर रहे थे marketing strategies की आपकी marketing strategies जो है क्या वो hackmate तो नहीं हो गई क्या वो जंजीन तो नहीं है पुरानी तो नहीं है साब इनको आपको modify करना पड़ेगा अपनी marketing strategy को ये time था जब 20 साल तक 30 साल तक आपकी एक ही strategy चल सकती थे कि अब नहीं चलती आपको उसके constantly change करना पड़ेगा अगर वो stayl हो चकी है तो उसका और कर दम कीज़े बबालता हूँ नई marketing strategy को मैं तरीकों को लेने से उसके अंदर आपको अंध्यारा मिल सकता है गलियारा अंध्यारा है उसके अंदर बहुत ज़दा उसके अंदर रिस्क आपके इंदॉल्फ हो सकते हैं आपको return कम मिलेगी नुकसान ज़दा हो सकता है लेकिन change तो करना ही पड़ेगा सडक के बीच में अगर आप खड़े रहेंगे तो कोई नवक्र वहिकल आपके उपर से जाये जायेगा तो आपको तो change करना पड़ेगा otherwise आपके profits वो नीचे dump करेंगे करेंगे नीचे slit करेंगे आपको अपनी strategies को change करना है अपनी strategies को change करना है competition के अंदर अपनी strategies को आपको change करना पड़ेगा, जैसे मैं आपको पीछे कहके चुका हूँ, अपने competitor को देखे, उसकी गलतिया क्या है, उनसे सीखे, उसकी अच्छाईयों से सीखे, उसकी success सीखे, और अपनी भी strategy को constantly आपको change करना है, competition जो है वो वाके में एक लड़ाई के में आपको हर वकत एक नई से नई चीज़ लेकानी पड़ती है, इसी प्रकार से आपको सोचना पड़ेगा, घंटो घंटो तक आपको सोचना पड़ेगा कि किस प्रकार से मुझे आगे निकलना है, या तो आपने आप प्रड़क्ट लेके आईए, या फिर आपको सोचना कुछ नयार रास्ता होगा अगर आपके सामने एक दिवार है तो उसमें एक दिवाजा होगा उस दिवाजे को खोलिए नहीं खुलता है तो लॉक उसका तोड़िये नहीं तूटता है तो सुरंग बनाएए नहीं सुरंग बनते है तो दिवार को फान दिये नहीं फानते है तो कुछ ना कुछ तो होगा ही चाहे आप कुछ भी करिजे When there is a problem, there is a solution आपने कितने solution ट्राइ की है आपने 10 ट्राइ के, तो 11 होगा आपने 20 ट्राइ के, तो 21 लँगा, 22 लँगा, 23 लखा, 24 लँगा साहब ट्राइ करते रही है, करते रही है करते रहें कोई ना कोई सेलूशन आपका जूर निकलेगा यहां बैटल फील्ड में और मार्केटिंग फील्ड के दार थोड़ा सा फरक है कि बैटल फील्ड के दार इनसान जाता है यहां पर प्रटक जाते है अगर आपने अपने आपको चेंज न किया तो क्या होगा आपका प्रटक आउट होगा और आपको नुकसान होगा यह संबब है हो सकता है तो अपने आपको चेंज कीचे हर वकत सोचईए राम मस्च बी अफ़ बेढर वे आउट राम मस्च बी अफ़ वे आउट निकालिए उसको ढूंदिए कैसे आपको अपने रास्ते को निकालना है, कौमडिशन को बीट करना है, आगे निकलना है. अगर आप आप इन कोर्सिस को जोईन करना चाहते हैं, बिजनस कोर्स को और पब्जिस पिरिंग कोर्स को तो उपन लिखे वे निमबर पे आप कॉल कर सकते हैं, और वीडियो का अगर आप चाहते हो सब्सक्राइब बिटन को आप हिट करना मत बूलना और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी आप हिट करना मत बूलना और आप अपने वेपारी दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं इसको लाइक कर सकते हैं और मैं आपको इसी प्रकार से नई से नई से नई वीडियो में आपको बना के देता रहूँगा, हम लोग मिलते हैं मेरी नेक्स वीडियो के निर तब तक के लिए, आफ इड़ा सेंड, शबा कैर, बी सिंग यूग, गुड़नाइट.